हेलो नमस्कार, इस वक्त की बड़ीखबर आ रही हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर के कैबिनेट मीटिंग में लिया है बड़ा फैसला। आज तक की सबसे बड़ीखबर निकल कर आ रही है, जानेंगे इस वीडियो में क्या है पूरी अपडेट। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले पंचायत चुनाव से जुड़ी खबरों के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हरियाणा सरकार ने पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव में पिछड़ा वर्ग ए के आरक्षण का प्रावधान किया है। पिछड़ा वर्ग आयोग की एक रिपोर्ट के आधार पर राज्य सरकार ने व्यवस्था की है। तो अब हरियाणा में पिछड़े वर्ग ए को मिली है राजनीतिक हिस्सेदारी, पचास प्रतिशत सीटों पर महिलाओं की रहेगी चौधर। तो जी हाँ, इस वक्त की बड़ीखबर है, हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। तो यहाँ पर कैबिनेट मीटिंग में ये फैसला लिया गया है। यहाँ यहाँ पर अब प्रदेश में पंचायत चुनाव का इंतज़ार हुआ है ख़त्म, क्योंकि अब यहाँ पर आरक्षण प्रक्रिया जल्द लागू की जाएगी। तो यहाँ पर ट्रिपल पी की वजह से यहाँ पर पेंच फंसा हुआ था अभी फ़िलहाल। तो हरियाणा में जल्द ही तारीख की घोषणा की जाएगी। हम आपको बताएंगे कब घोषणा की जाएगी, तो वीडियो में बने रहिए। तो फ़िलहाल प्रदेश में जो पंचायती चुनाव हैं उनके लिए यहाँ पर जो आरक्षण का है प्रावधान पिछड़ा वर्ग एक लिए उनका यहाँ पर अब हो गया है। तो बड़ीखबर है, यहाँ पर बताया गया है प्रदेश में दो चरणों में पंचायत चुनाव होने हैं। ये बड़ीखबर निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर पंचायती राज संस्था के चुनाव में पिछड़ा वर्ग एक लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। महिलाओं के लिए पहले ही पचास प्रतिशत की हिस्सेदारी तय कर दी गई है। प्रदेश में ऐसा पहली बार हुआ है। चुनाव संभवतः अगले माह संपन्न करा लिए जाएंगे। तो इसकी पूरी तैयारी हो चुकी है। पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के लिए पंचायती चुनाव में अभी तक आरक्षण का प्रावधान नहीं था। पिछड़ा वर्ग आयोग की एक रिपोर्ट के आधार पर राज्य सरकार ने यह व्यवस्था की है। मुख्यमंत्री खट्टर की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में इससे संबंधित प्रस्ताव पास किया गया है। पिछड़ा वर्ग में कुल मिलाकर इकहत्तर जातियां शामिल हैं। तो बड़ीखबर है, सभी के मन में होगा पंचायत चुनाव कब होगा, तो हम आपको पक्की खबर दे रहे हैं। तो जी हाँ, प्रदेश में पंचायत चुनाव की घोषणा सितंबर के तीसरे सप्ताह में संभव है। चुनाव भी सोलह अक्टूबर तक संभव। तो जैसा कि बता दें कि जो ड्रा प्रक्रिया होनी थी सभी ज़िलों में जिन जगह पर बाकी रह गई थी वो बारह सितंबर थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर के उन्नीस सितंबर कर दिया गया है। तो अब हरियाणा में पंचायत चुनाव की घोषणा कब होगी? तो यहाँ पर जो बड़ीखबर है, पंचायतों में मतदान के जो हैं केंद्रों के मतदाताओं को अलग-अलग तरीके से बांटने के कारण ट्रिपल पी डाटा मिलने में हुई थी देरी, इसलिए अब जो ड्रा होंगे वो उन्नीस सितंबर को होंगे और इसके बाद चुनाव की घोषणा की जाएगी, यानी कि बाईस सितंबर तक पंचायत चुनाव की घोषणा हो जाएगी और सोलह अक्टूबर तक पंचायत चुनाव होंगे। तो ये बड़ीखबर निकल कर आ रही है इस वक्त की। तो प्रदेश में पंचायत चुनाव जल्द होने वाले हैं। प्रदेश में एक दिन में यहाँ पर जो चुनाव होने हैं, यानी कि पंचायत चुनाव दो चरणों में होंगे। सबसे पहले पंचायत समिति सदस्य, जिला परिषद सदस्य के होंगे, यानी चौदह से चौदह अक्टूबर को पंचायत चुनाव होंगे। यानी कि यहाँ पर देख पा रहे हैं पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य, ये चौदह अक्टूबर को, और जबकि पंच सरपंच के लिए सोलह अक्टूबर को पंचायत चुनाव होने की उम्मीद जताई जा रही है। तो फिलहाल अब हरी झंडी मिल जाएगी, जल्द ही पंचायत चुनाव होंगे तो ड्रा यहाँ पर निकाला जाएगा उन्नीस सितंबर को। ये बड़ी खबर है। इस वीडियो की जानकारी, धन्यवाद।